Hello everyone, कैसे हो आप सब? मैं हूं आपकी मैम इलाक्रांति और आज मैं अपने क्लास 12 के सभी प्यारे बच्चों के लिए लेकर के आई हूं एक बहुत ही महत्वपूर्ण और स्कोरिंग चैप्टर, मजेदार चैप्टर। इस चैप्टर को पढ़ने में आपको रियल में मजा आने वाला है और इस चैप्टर का नाम है विकिरण तथा द्रव्य की द्वैत प्रकृति, dual nature of matter and radiation. तो भाई ये चैप्टर जो है हम एक ही One Shot में कवर करने वाले हैं और इस चैप्टर में जो है हम प्रकाश विद्युत प्रभाव के बारे में पढ़ने वाले हैं। बहुत सारे साइंटिस्ट का योगदान रहा है जिसकी वजह से ये प्रकाश विद्युत प्रभाव जो है खोजा जा सका है और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रभाव है। और कंटिन्यू करेंगे हम हमारे पिछले चैप्टर से कि तरंग प्रकाश की में आप लोगों ने पढ़ा होगा तरंग के बारे में, प्रकाश जो है तरंग के रूप में किस तरह से होती है। वैसे कहा जाए तो विकिरण तथा द्रव्य की द्वैत प्रकृति, अगर आप चैप्टर के नाम को समझने की कोशिश करोगे, ठीक है, तो आप लोगों ने विकिरण क्या होता है ये आप लोगों ने पढ़ा है, साइंस में, physics में पढ़ा है आप लोगों ने। द्रव्य की द्वैत प्रकृति का मतलब ये हो गया कि जो द्रव्य पदार्थ होते हैं उनकी दो तरह की प्रकृति पाई जाती है। तो एक प्रकृति तरंग, तरंग प्रकाश की में हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ा है। एक प्रकृति होती है कण, ठीक है। तो ये चर्चा जो है ना, वैसे आप लोगों के चैप्टर में 12th के कई चैप्टर्स में चलती आ रही है। आज फाइनली इस चैप्टर में इस बारे में आप लोग पूरा अच्छे से समझने वाले हो, पूरे एक ही One Shot में। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखेंगे कि हम इस चैप्टर में कौन कौन सा टॉपिक कवर करने वाले हैं। तो भाई हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रॉन एमिशन, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन कैसे होता है, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन के प्रकार क्या क्या है, प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या होता है, हर्ट्ज तथा लेनार्ड ने कैसे कैसे मतलब प्रयोग करे, क्या क्या परीक्षण किया और उसके बाद जाकर के इन्होंने जो है प्रकाश विद्युत उत्सर्जन के नियम दिए। इसके बारे में हम लोगों को जो है समझना है। तरंग की सिद्धांत की विफलता, इसका मतलब जो हम लोगों ने तरंग प्रकाश की में जो हम लोगों ने तरंग सिद्धांत पढ़ा है, है ना, तो वो तरंग सिद्धांत क्यों विफल है। जब हम लोग कणों की स्टडी करते हैं, कणों के सिद्धांत के बारे में जब हम लोग समझते हैं, तो वहां पर बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो हम लोगों को एक्यूरेसी के साथ प्राप्त होती है। तो इस चीज को हम लोगों को समझना है। आइंस्टाइन का प्रकाश विद्युत समीकरण, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि पूरा चैप्टर का जो दिल है, हार्ट है, वो यही है, आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण। और जो भी चीज आप इसके पहले टॉपिक्स में कवर कर रहे हो, ठीक है, इनको समझने के बाद ही आप आइंस्टीन के प्रकाश विद्युत समीकरण को आप समझ पाओगे। और आइंस्टाइन के पहले बहुत सारे ऐसे साइंटिस्ट हैं जिन्होंने यहाँ पर विकिरण तथा द्रव्य की द्वैत प्रकृति की खोज करने में अपना बहुत सारा योगदान दिया। और कोई भी चीज जो है ना किसी एक के द्वारा मतलब खोजी जा सकना उतना ज्यादा संभव नहीं है। हर बार होता यह है कि बहुत सारे लोगों के जो योगदान है, थोड़ा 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 सबका कंट्रीब्यूशन जो है जा करके मिलता है और एक बार कुछ ऐसा समीकरण या ऐसा कोई सिद्धांत निकल के आता है जो मतलब कि सारी चीजों पर सटीक बैठता है। तो वही है ये आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण।
तो इसको हम पढ़ेंगे आपतित प्रकाश की आवृत्ति के साथ निरोधी विभव का विचरण। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोगों को आवृत्ति, तरंग दैर्ध्य, ये सारी चीजें समझनी है। निरोधी विभव क्या होता है समझेंगे हम। उसके बाद फोटोन के महत्वपूर्ण अभिलक्षण। तो भाई यहाँ पर जो प्रकाश विद्युत प्रभाव जो देखा जाता है वो फोटोन के कारण ही देखा जाता है। अब आप पूछोगे कि मैम ये फोटोन क्यों क्या होता है, क्योंकि इस चैप्टर में आप लोगों ने फोटोन शब्द पहली बार सुना होगा, अभी तक आप लोग physics में फोटोन शब्द आप लोगों ने नहीं सुना होगा। कोई बात नहीं, हम करेंगे डिस्कस, यहाँ पर डिटेल में करेंगे, आज के One Shot में पूरा कवर कर लेंगे। तो आप लोग देख सकते हो कि बिल्कुल हमारे जो प्रकाश का मुख्य स्रोत होता है सूर्य, जहां से हम लोगों को जो प्रकाश है, हाँ, वो तरंग और कण दो प्रकृति की तरह जो है हमारे तक पहुंचती है। और हम यहाँ पर प्रकाश के बारे में भले ही स्टडी कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर केवल और केवल प्रकाश की बात नहीं की जा रही है, यहाँ पर द्रव्य पदार्थ की बात करी जा रही है। किसकी बात करी जा रही है? द्रव्य पदार्थ की बात करी जा रही है। और ये द्रव्य पदार्थ जो है दो तरीके की इनकी प्रकृति देखी जाती है, एक होता है तरंग और एक होता है कण। ठीक है, द्रव्य पदार्थ में अगर उदाहरण के लिए हम प्रकाश को ले, तो प्रकाश जो है तरंग रूप में किस तरह से देखा जाता है, आप लोगों ने इसके पहले तरंग प्रकाश की वाले चैप्टर में यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, एकल स्लिट एक्सपेरिमेंट कुछ इस तरीके से देखा होगा, जहां पर आप लोगों ने देखा होगा कि कुछ इस तरह से फ्रिंजें बनती है और तरंग के रूप में जो है प्रकाश इस तरह से क्या करता है, गति करता है। अगर हम प्रकाश के कण प्रकृति की बात करें, किसकी बात करें, अगर हम प्रकाश के कण प्रकृति की बात करें तो आप लोगों ने किरण प्रकाश की पढ़ा है, जहां पर हम लोगों ने प्रकाश के पूरे कण प्रकृति का जो है स्टडी करा है। ठीक है, तो इस तरीके से हम यहाँ पर द्रव्य पदार्थ में प्रकाश को उदाहरण लेकर के समझ रहे हैं, क्योंकि हम लोगों ने काफी कुछ प्रकाश की के बारे में पढ़ चुका है। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि यहाँ पर होता क्या है, कैसे कण रूप में जो है प्रकाश जो है उत्सर्जित होता है। ठीक है, तो यहाँ पर हम द्रव्य की द्वैत प्रकृति में कण प्रकृति को जो है समझने वाले हैं, है ना। और इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन की हम यहाँ पर बात करेंगे। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन का मतलब क्या होता है यहाँ पर, तो मान लो कि जैसे कि आपके पास कोई धातु की प्लेट है, ठीक है, यहाँ पर ये जो है धातु का प्लेट रखा हुआ है, धातु का पृष्ठ है, ठीक है, कोई भी मेटल प्लेट है। अब आप सभी को पता है कि जो धातु की प्लेट होती है, है ना, उसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन बहुत सारे पाए जाते हैं। आप लोगों ने ऑलरेडी विद्युत धारा वाला चैप्टर पढ़ा, वहां पर भी आप लोगों ने समझा धातु के बारे में किस तरह से वहां पर मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। ठीक है, तो यहां पर क्या होती है कि यहां पर मान लो जैसे कि प्रकाश ऊर्जा, येलो कलर की लाइन आप देख सकते हो कि प्रकाश ऊर्जा यहां पर जब प्रकाश आपतित होता है, ठीक है, क्या होता है जब प्रकाश आपतित होता है, तो ये प्रकाश में कुछ ना कुछ ऊर्जा होगी। क्या होगी? इस प्रकाश में कुछ ना कुछ ऊर्जा होगी, और ये जो प्रकाश की ऊर्जा है इसकी वजह से क्या हो जाएगा, ये जो मेटल प्लेट है, धातु का प्लेट जो है वो क्या होगा, गर्म होगा। ठीक है, अब यहाँ पर ऊर्जा जो है स्थानांतरित हो रही है, प्रकाश ऊर्जा जो है बिल्कुल यहाँ पर इस मेटल प्लेट में जो है हीट के रूप में, उष्मा के रूप में ट्रांसफर हो रही है। ठीक है, तो ये ऊर्जा मतलब इतनी होनी चाहिए, इतनी होनी चाहिए, उसका मात्रा इतना होना चाहिए कि यहां पर इस धातु की प्लेट से, इस धातु के पृष्ठ से जो इसके अंदर मुक्त इलेक्ट्रॉन विचरण कर रहे हैं, इन इलेक्ट्रॉनों को क्या करे, इन इलेक्ट्रॉनों को जो है बिल्कुल इससे धातु की प्लेट से अलग करे। पहला काम अलग करे। अलग करने के लिए जो ऊर्जा चाहिए होती है वो ऊर्जा कार्यफलन कहलाती है। ठीक है, अलग करने के लिए जो ऊर्जा चाहिए होती है कार्यफलन कहलाती है। फाई अक्षर से इसको हम प्रदर्शित करते हैं। अब अलग करने के बाद एक और ऊर्जा है, वो है गतिज ऊर्जा। क्या है? गतिज ऊर्जा। ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो है अलग होंगे तो अलग होने के लिए पहले ऊर्जा चाहिए होगी एक प्रकार की। दूसरी प्रकार की ऊर्जा जो इन प्रकाश किरणों से ही मिल रही है, प्रकाश से ही मिल रही है, वो है गतिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा मतलब कि काइनेटिक एनर्जी, गतिक ऊर्जा की बात कर रहे हैं, ताकि जो मुक्त इलेक्ट्रॉन्स यहां पर धातु की पृष्ठ से अलग हो रहे हैं वो उत्सर्जित होकर के बाहर निकल सके, उत्सर्जित होकर के जो बाहर निकल सके। अब ये प्रक्रिया जो है यही क्या कहलाती है, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन। ठीक है, यहां पर मुक्त इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन ही क्या कहला रहा है, मुक्त इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन क्या कहला रहा है, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन। ठीक है, प्रक्रिया कैसे हो रही है समझ में आ रहा है? तो बिल्कुल प्रकाश विद्युत प्रभाव सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक जिसको हम लोगों को समझना है। तो यहाँ पर हम चीजों को जो है वन बाय वन करके समझते जा रहे हैं। ठीक है, वन बाय वन करके समझते जा रहे हैं। इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन का थ्योरी देख लेते हैं। वैसे मैंने आप लोगों को समझा दिया है, पर फिर भी एक बार लिखित रूप में अगर आप देख लोगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा। हर एक धातु में अत्यधिक मात्रा में मुक्त इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं। ये इलेक्ट्रॉन अपने परमाणुओं से अलग होकर धातु के अंदर अनियमित रूप से क्या करते हैं, स्वतंत्रता पूर्वक घूमते रहते हैं, परंतु धातु को छोड़कर बाहर नहीं निकल सकते हैं, क्योंकि यदि इलेक्ट्रॉन धातु से बाहर आते हैं तो धातु का पृष्ठ क्या होगा, धन आवेशित प्राप्त हो जाएगा। कैसे? कांच की छड़ और रेशम का टुकड़ा वाला आप लोगों को एग्जाम्पल याद होगा कि अगर इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे तो एक खाली जगह छोड़ देंगे जो कि क्या बन जाएगा, धन आवेशित बना देगा। तो वही हो रहा है कि यहां पर जो है इलेक्ट्रॉन, मुक्त इलेक्ट्रॉन है धातु में, यहां पर मुक्त इलेक्ट्रॉन है, पर अंदर ही अंदर अपने मतलब कि अपने नाभिक को छोड़ करके अंदर ही अंदर इधर उधर घूम रहे हैं, बाहर नहीं जा रहे हैं। ठीक है, तो अगर बाहर चले जाएंगे तो क्या होगा, ये जगह खाली हो जाएगी, और ये वाला जगह अगर खाली हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर धन आवेशित हो जाएगा। यही बात यहाँ पे बता रहा है। इलेक्ट्रॉनों को वापस धातु की तरफ आकर्षित कर लेता है, क्योंकि अगर मान लो जाएगा भी तो क्या होगा, यहाँ पे धन और ऋण हो जाएगा तो वापस क्या करेगा, धातु अपनी तरफ आकर्षित कर लेगा। मुक्त इलेक्ट्रॉन धातु के भीतर आयनों को के आकर्षण बलों द्वारा रोक कर रखे जाते हैं, ठीक है, इसीलिए क्या हो, वो रोक करके रखा गया है। यदि बाह्य स्रोत, मान लो कि बाह्य स्रोत की बात करी, मतलब कि यहाँ पर ये जो प्रकाश है, ये प्रकाश क्या है, यही प्रकाश क्या है, बाह्य स्रोत है। क्या है ये, यही क्या है, बाह्य स्रोत है। बाह्य स्रोत से इन इलेक्ट्रॉनों का पर्याप्त ऊर्जा दी जाए तो इनकी गतिज ऊर्जा क्या हो जाती है, इनकी गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है और धातु की सतह को इलेक्ट्रॉन छोड़कर बाहर निकलने लगते हैं। धातु पृष्ठ से इस प्रकार इलेक्ट्रॉनों का बाहर निकलने की जो घटना है यही क्या कहलाती है, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन कहलाती है। ओके, बिल्कुल फटाक से स्क्रीनशॉट आप जरूर ले सकते हो। कार्यफलन की बात जैसे मैंने आप लोगों को बताई, तो शुरुआत में मुक्त इलेक्ट्रॉन को मतलब कि धातु की सतह से अलग होने के लिए जो न्यूनतम ऊर्जा चाहिए, धातु की सतह से अलग होने के लिए, धातु के तल से अलग होने के लिए जो न्यूनतम ऊर्जा की आवश्यकता होती है वो क्या कहलाता है, धातु का कार्यफलन कहलाता है। और इसको हम क्या करते हैं, फाई not के द्वारा व्यक्त करते हैं। इसका मान धातु की प्रकृति और पृष्ठ की अवस्था पर निर्भर करता है, है ना। इसको नापते कैसे हैं, देखो फाई अक्षर से हम क्या करते हैं, फाई not से प्रदर्शित करते हैं, लेकिन नापते कैसे हैं, तो इसको हम इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन की बात कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन वोल्ट से नापते हैं। अब देखो ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट कई बार आप लोगों को जो है इस्तेमाल करने की जरूरत पड़ेगी, तो समझ लेते हैं कि ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्या होता है। तो बेटा ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट, किसी इलेक्ट्रॉन को अगर हम 1 वोल्ट का विभवांतर दे रहे हैं, क्या कर रहे हैं, मान लो कि किसी इलेक्ट्रॉन को हम क्या कर रहे हैं, 1 वोल्ट का विभवांतर दे रहे हैं, तो 1 वोल्ट का विभवांतर के द्वारा त्वरित कराने पर कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है, वह ऊर्जा का जो मान है वो 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट कहलाता है, 1.6 गुणा 10 की घात -19 जूल, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन का जो मतलब ये इलेक्ट्रॉन का जो हमारा आवेश होता है उसी के बराबर यहाँ पर ऊर्जा है, ये 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। क्योंकि यहाँ पर हुआ क्या, जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन का जो मान है वो रख दिया 1.6 गुणा 10 की घात -19, ठीक है। और क्या किया, इसके साथ हम लोगों ने गुणा कर दिया किसका, 1 वोल्ट का। 1 वोल्ट का हमने क्या कर दिया, इसके साथ 1 वोल्ट का गुणा कर दिया, ठीक है। तो यहां पर क्या हो गया, कूलाम और वोल्ट का गुणा हो गया, ठीक है। तो ये यहां पर क्या मिल गया हम लोगों को, जूल, है ना, ऊर्जा मिल गई। क्या मिल गई हमको, ऊर्जा मिल गई, प्राप्त हो रही है ऊर्जा त्वरित होने के लिए इलेक्ट्रॉन को। अब इसके बाद जैसे कि ये टेबल जो मैं आप लोगों को दिखा रही हूं, ठीक है, तो आप लोग अभी जब मान लो प्रकाश विद्युत प्रभाव, अभी इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन को समझे हो, इलेक्ट्रॉन वोल्ट को समझे हो, कार्यफलन को समझे हो, धीरे धीरे और बहुत सारी चीजें आप लोगों को समझनी है, साइंटिस्ट के प्रयोग के बारे में भी समझना है। तो यहाँ पर जो है कुछ आप लोगों को धातु इंपॉर्टेंट दिए गए हैं, इनके कार्यफलन का जो मान है आप लोगों को आगे काम आएगा न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए, तो ये टेबल आपके पास होना चाहिए, ठीक है, ये टेबल आपके पास होना चाहिए। और यहाँ पर भी है, कुछ और धातु भी है, तो ये टेबल जस्ट आप चाहो तो रेफरेंस के लिए रख सकते हो। और इसके बाद तापाई, हम यहाँ पर क्या पढ़ेंगे, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन के प्रकार के बारे में, क्योंकि अभी इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन कैसे होता है, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन क्या होता है, इसके बारे में हम लोगों ने समझा। हम इसके प्रकार समझेंगे तो चार प्रकार है। पहला है तापायनिक उत्सर्जन, ठीक है, इसको थर्मल, हम लोग थर्मल एमिशन बोलते हैं, ताप के रूप में, ताप के कारण यहाँ पर उत्सर्जन होता है, ठीक है। इसके बाद होता है क्षेत्र उत्सर्जन, समझेंगे इसको हम। द्वितीयक उत्सर्जन, यहाँ पर जो है द्वितीयक उत्सर्जन का मतलब क्या होता है कि यहाँ पर मान लो कि कोई भी तरह का, कोई भी प्रकार का उत्सर्जन हुआ, ठीक है, तो यहाँ पर उत्सर्जन की वजह से प्राथमिक उत्सर्जन से हम लोगों को क्या मिला, प्राथमिक उत्सर्जन से हम लोगों को इलेक्ट्रॉन मिला। तो इस प्राथमिक उत्सर्जन से इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ पर, और मान लो कि कोई और धातु की प्लेट है जिसमें इलेक्ट्रॉन है, तो ये प्राथमिक उत्सर्जन के कारण इलेक्ट्रॉन जो है वो यहाँ पर दूसरे धातु की प्लेट के इलेक्ट्रॉन्स को उत्सर्जित करने के लिए, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन के लिए प्रेरित करेंगे, मान लो कार्य करेंगे वहां पर, तो वो वहां पर वो प्रोसेस, वो प्रभाव क्या कहलाएगा, द्वितीयक उत्सर्जन। प्रकाश विद्युत उत्सर्जन, तो जैसे कि अभी हम लोगों ने जो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन में हम लोगों ने जो समझा है, एक्चुअल में हम लोगों ने वहां पे प्रकाश विद्युत उत्सर्जन को ही समझा है, क्योंकि धातु की प्लेट पर जब प्रकाश पड़ती है और वहां पर उसकी वजह से क्या होता है, इलेक्ट्रॉन जो है, मुक्त इलेक्ट्रॉन धातु की सतह से पहले तो अलग होगा, अलग होने के कारण उस गतिज ऊर्जा के कारण वो क्या करेगा, गति करेगा, जो क्या कहलाता है, प्रकाश विद्युत उत्सर्जन कहलाता है। और प्रकाश विद्युत उत्सर्जन में प्रकाश ऊर्जा जो है विद्युत ऊर्जा के रूप में बदल दी जाती है। तो बहुत सारे ऐसी चीज है जहां पर विद्युत ऊर्जा का जो इस्तेमाल किया जाता है, सोलर प्लेट्स जैसे कि आप बोल सकते हो, वहां पर प्रकाश ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में बदलती है, ठीक है। तो यहां पर आगे चलते हैं, तापायनिक उत्सर्जन को डिटेल में समझते हैं। तो यहां पर क्या हो रहा है, तापायनिक उत्सर्जन में आप देख सकते हो, जब किसी धातु को हम क्या करते हैं, गर्म करते हैं, जैसे कि हीटर की बात अगर हम करते हैं, धातु को गर्म करते हैं तो धातु की सतह से इलेक्ट्रॉन निकलने लगते हैं। क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन धातु को गर्म करने पर निकलते हैं, इसीलिए हम इनको क्या कहते हैं, तापायन। जैसे कि हीटर की बात करें, बिल्कुल ठंड के दिनों में अगर आप रूम को गर्म रखने के लिए किसी हीटर का इस्तेमाल करते हो तो हीटर की जो कॉइल्स है वो किसकी बनी होती है बेटा, तो हीटर की जो कॉइल्स है वो बनी होती है कॉपर धातु की। किसकी बनी होती है, कॉपर धातु की। जब हम लोग क्या करते हैं, जैसे कि हीटर है, यहाँ पर मान लो कि कॉपर धातु की ये कॉइल्स बनी हुई है, यहाँ पर मान लो कि हम यहाँ पर हीटर को बिजली दे रहे हैं, जिसकी वजह से विद्युत धारा प्रवाहित होने की वजह से यहाँ पर ये कॉपर का जो वायर है ये गर्म हो रहा है, है ना। और गर्म होने की वजह से यहाँ से इलेक्ट्रॉन आप देख सकते हो कि ये जो इलेक्ट्रॉन्स है यहाँ पर क्या नहीं हो रहे हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स जो है बाहर निकल रहे हैं कॉपर के वायर से, है ना, कॉपर की तार से बाहर निकल रहे हैं। इनको हम क्या कहते हैं, तापायन कहते हैं। क्या कहते हैं, तापायन। ये घटना तापायनिक उत्सर्जन कहलाती है और इस घटना की खोज जो है किसने करी थी, एडिसन नाम के साइंटिस्ट ने करी थी 1883 में, ठीक है। किन्होंने की थी, एडिसन 1883 में। आपको पता ही होगा एडिसन बल्ब की भी खोज इन्होंने ही करी है।
है कि नहीं? तो चलो यहाँ पे पहले साइंटिस्ट का नाम आया। अब लगातार आपको इतने सारे साइंटिस्ट के नाम मिलेंगे क्योंकि बहुत सारे साइंटिस्ट का योगदान होता है किसी भी एक कॉन्सेप्ट को खोजने के लिए, है ना। अतः किसी धातु को गर्म करने पर, उष्मीय ऊर्जा देने पर उसकी सतह से मुक्त इलेक्ट्रॉनों का निकलना ही क्या कहलाता है? तापायनिक उत्सर्जन कहलाता है। इस घटना में उष्मीय ऊर्जा किसके रूप में बदल रही है? विद्युत ऊर्जा के रूप में। उष्मीय ऊर्जा जो है विद्युत ऊर्जा के रूप में बदल रही है। अगला क्षेत्र उत्सर्जन क्या होता है? क्षेत्र उत्सर्जन जब किसी धातु को प्रबल विद्युत क्षेत्र में रखा जाता है। मान लो कि यहाँ पर क्या है, कोई भी विद्युत क्षेत्र है और इस विद्युत क्षेत्र में अगर मान लो कि हम क्या कर रहे हैं, मान लो कि हम किसी धातु को रख रहे हैं, जैसे कि मान लो कि कॉपर वायर को ही हम लोगों ने क्या कर दिया, रख दिया, है ना। तो इस तरीके के कुछ चीजें हम लोग ऑलरेडी पढ़े हैं हम लोग, जब हम लोगों ने विद्युत धारा, चुंबकत्व, विद्युत के बारे में जब पढ़ा तो, है ना। तो विद्युत क्षेत्र में हम धातु को रख दिए हैं प्रबल विद्युत क्षेत्र में, उस धातु तल से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगते हैं। इसके लिए बाह्य विद्युत क्षेत्र अत्यंत प्रबल आवश्यक, बाह्य मतलब कि यहां पर बोल रहे हैं कि अगर मान लो कि अगर हम बाह्य विद्युत क्षेत्र में किसी धातु को रख दे और यहां पर क्या होगा, इन धातु से जो इलेक्ट्रॉन्स है वो बाहर निकलने लगेंगे, ठीक है। तो ये क्या कहलाएंगे? क्षेत्र उत्सर्जन, मतलब विद्युत क्षेत्र में रखने के कारण यहाँ पर उत्सर्जन हुआ, क्षेत्र उत्सर्जन कहलाया। लेकिन यहाँ पर शर्त एक ही है कि यहाँ पर ये जो विद्युत क्षेत्र है, ये विद्युत क्षेत्र बहुत ज्यादा प्रबल होना चाहिए। कितना होना चाहिए? लगभग 10 की घात 8 मीटर, 8 वोल्ट पर मीटर का यहां पर क्या होना चाहिए, विद्युत क्षेत्र होना चाहिए, ठीक है। तो एक प्रबल विद्युत क्षेत्र के प्रभाव में किसी धातु से मुक्त इलेक्ट्रॉन जो उत्सर्जित होने की घटना है, यही क्या कहला रही है? क्षेत्र उत्सर्जन कहला रही है। क्या कहला रही है? क्षेत्र उत्सर्जन कहला रही है। इसे ठंडे कैथोड से उत्सर्जन भी कहते हैं। आप कैथोड से उत्सर्जन क्यों बोलेंगे? क्योंकि जैसे कि मैंने यहाँ पर धातु लिया, ठीक है, धातु लिया कॉपर, तो वहां पर क्या हुआ, बिल्कुल मतलब कि हम लोग यहाँ पर जैसे कि मतलब इसको कैथोड भी कह सकते हैं, तो इस तरीके से यहाँ पर ये क्या कहलाता है, कैथोड उत्सर्जन भी कहलाता है। द्वितीयक उत्सर्जन की बात करेंगे, तीसरा प्रकार द्वितीयक उत्सर्जन। यहाँ पर जब अत्यधिक तीव्र वेग से गतिमान इलेक्ट्रॉन, मान लो कि यहाँ पर कोई धातु की प्लेट है, ठीक है, धातु की प्लेट में जो है मुक्त इलेक्ट्रॉन उपस्थित है। अब होगा क्या, मान लो कि बहुत तेज गति से यहाँ पर क्या है, मान लो कि कहीं और से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन, और से कहीं और से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन, प्राथमिक उत्सर्जन है ना, उत्सर्जन के इलेक्ट्रॉन्स जो है बहुत तेज गति से जब आते हैं, बहुत सी संख्या में आते हैं, तो धातु तल से टकराते हैं। धातु तल से टकराने के कारण अन्य इलेक्ट्रॉन भी क्या होंगे, यहां से जो है दूसरे इलेक्ट्रॉन भी क्या हो जाएंगे, उत्सर्जित होने लगते हैं। इसका कारण क्या है? इसका कारण तीव्र वेग से गतिमान प्राथमिक इलेक्ट्रॉन जब धातु से टकराने पर अपनी कुछ ऊर्जा धातु के अन्य मुक्त इलेक्ट्रॉनों को दे रहे हैं। इसका मतलब यह है कि जब यहां पर बहुत ही तेज गति से आ रहे हैं तो होगा क्या, टक्कर टक्कर होगा तो आप लोगों को पता है संवेग संरक्षण का नियम जब होता है, टक्कर होता है, टकराते हैं, मान लो कि बहुत तेज गति से आते हुए टकराएंगे तो क्या करेंगे, अपनी ऊर्जा को यहाँ पर जो है इस तल को स्थानांतरित कर देंगे। क्या करेंगे, अपनी ऊर्जा को किसको दे देंगे, इस धातु के तल को दे देंगे। अब होगा क्या, इस प्राथमिक इलेक्ट्रॉन का जितना भी ऊर्जा है यहाँ पर इस धातु के तल पर आ गया, जो कि इस धातु के मुक्त इलेक्ट्रॉनों को प्राप्त हो गया। होगा क्या, इसकी मात्रा इतनी अधिक होगी कि ये क्या करेंगे, इस धातु की प्लेट जो है मतलब उस ऊर्जा की वजह से अपने इलेक्ट्रॉनों को क्या कर देंगे, उत्सर्जित कर देंगे। और यहां पर ये जो कहलाएगा वो क्या कहलाएगा, द्वितीयक उत्सर्जन कहलाएगा। ठीक है, बिल्कुल वही चीज यहां पर लिखी हुई है। जैसे ही यह प्रदान की गई ऊर्जा धातु के कार्यफलन से अधिक होती है, मुक्त इलेक्ट्रॉन धातु तल से बाहर आ जाते हैं। ठीक है, कार्यफलन की जैसे कि हम बात करें तो कार्यफलन के बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने पढ़ा है। क्या होता है कार्यफलन, यहां पर पढ़ा ना हम लोगों ने कार्यफलन के बारे में, कार्यफलन के बारे में पढ़ा ना कि धातु के तल से मुक्त इलेक्ट्रॉन के उत्सर्जन के लिए जितनी न्यूनतम ऊर्जा की आवश्यकता होती है वो क्या कहलाता है, यहाँ पर कार्यफलन कहलाता है। ठीक है, कार्यफलन को हम क्या करते हैं, फाई not से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, फाई not से प्रदर्शित करते हैं। तो यहां पर, हाँ, यहां पर धातु के कार्यफलन से अधिक होनी चाहिए। जाहिर सी बात है कि धातु के कार्यफलन से मतलब फाई not से इसकी मात्रा अधिक होगी तभी जाकर के क्या होगा, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जो है उत्सर्जित होना संभव हो पाएगा। ये क्या कहलाता है, द्वितीयक उत्सर्जन कहलाता है। प्रकाश विद्युत उत्सर्जन, तो भाई यहाँ पर देखो प्रकाश विद्युत उत्सर्जन वही है जो सबसे पहले मैंने इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन के बारे में जैसा आप लोगों को समझाया बिल्कुल वैसे ही। देखो यहाँ पर जो है स्रोत अलग अलग है, स्रोत अलग अलग है। यहाँ पर प्रकाश की किरणें आ रही हैं, यहाँ पर जो है तेज गति से चलते हुए इलेक्ट्रॉन्स आ रहे थे। ठीक है, यहाँ पर क्या हो रहा था, विद्युत क्षेत्र था। यहाँ पर इसके पहले क्या था, इसके पहले जो है धातु को गर्म किया जा रहा था, जिसकी वजह से ताप यहाँ पर जो है इसका कारण था, ताप कारण था। तो इस तरीके से चार जो है हमारे उत्सर्जन के प्रकार हो गए। अब यहाँ पर हर्ट्ज और हर्लवॉक्स नाम के साइंटिस्ट ने बहुत सारे ऐसे प्रयोग किए जहां उन्होंने क्या पाया कि पराबैंगनी विकिरण, ठीक है, यूवी रेस, पराबैंगनी विकिरण जब क्या होती है, धातु के तल पर आपतित होती है। ठीक है, कहां पर आपतित होती है, धातु के तल पर आपतित होती है, तो उस तल से क्या करती है, इलेक्ट्रॉन्स को उत्सर्जित करती है। और यहां पर भी इलेक्ट्रॉन्स को उत्सर्जित होने के लिए क्या होना चाहिए, यहां पर प्रकाश विकिरण अल्ट्रावायलेट रेस की जो ऊर्जा है वो कार्यफलन से अधिक होनी चाहिए, तभी तो क्या होगा, कार्यफलन से अधिक होगी तो यहां पर ये इलेक्ट्रॉनों को पहले तो क्या करेगा, धातु की सतह से अलग करेगा, अलग करने के बाद इनको क्या देगा, गतिज ऊर्जा प्रदान करेगा। क्या करेगा, गतिज ऊर्जा प्रदान करेगा, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो पाएंगे। और ये क्या कहलाते हैं, यहां पर जो इस प्रकार से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन है वो फोटो इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, फोटो इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं। और ये घटना प्रकाश विद्युत उत्सर्जन कहलाती है। ये जो इलेक्ट्रॉन्स है वो क्या है, फोटो इलेक्ट्रॉन। अब इनको फोटो इलेक्ट्रॉन क्यों कहते हैं? फोटो इलेक्ट्रॉन क्यों कहते हैं? जब भी आप फोटो खींचते हो उसके लिए आपको प्रकाश की आवश्यकता होती है, यस और नो, ठीक है। तो यहां पर जो इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं वो प्रकाश के कारण ही निकल रहे हैं, ठीक है। इस वजह से यहां पर जो है इस इलेक्ट्रॉन को जो है जैसे कि इसको लाइट इलेक्ट्रॉन ना कहकर फोटो इलेक्ट्रॉन कह दिया गया है, ठीक है। फोटो इलेक्ट्रॉन, तो ये फोटो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन प्रकाश विद्युत उत्सर्जन कहलाता है। इस प्रकार किसी धातु तल पर प्रकाश के आपतन से क्या हो रहा है, मुक्त इलेक्ट्रॉन जो है उत्सर्जित हो रहा है, और ये घटना ही क्या कहला रही है, प्रकाश विद्युत उत्सर्जन की घटना कहला रही है। अब यहां पर हो क्या रहा है, प्रकाश ऊर्जा का क्या हो रहा है, प्रकाश ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा के रूप में रूपांतरण हो रहा है। देखो हर बार विद्युत ऊर्जा के रूप में ही रूपांतरण हो रहा है क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स उत्सर्जित हो रहे हैं, और इलेक्ट्रॉन्स जो है वो कौन से ऊर्जा है, विद्युत ऊर्जा के रूप में हम लोगों को जो है मिलती है, क्योंकि हम लोग इलेक्ट्रॉन्स के कारण ही विद्युत धारा का प्रवाह प्राप्त कर सकते हैं, है कि नहीं, यस और नो। हाँ चलो फाइनली प्रकाश विद्युत प्रभाव को हम लोगों को पढ़ना है, और ये अध्ययन सर्वप्रथम किन्होंने किया था, हर्ट्ज जी ने किया था। तो आप लोगों ने विद्युत चुंबकीय तरंग चैप्टर के बारे में आप लोगों ने पढ़ा था, तो वहां पर आप लोगों ने हर्ट्ज जी के बारे में, उनके बहुत सारे प्रयोगों के बारे में, बहुत सारे शोधों के बारे में आप लोगों ने सुना है, समझा है, और आप लोगों को स्पेक्ट्रम भी आप लोगों को याद होगा, जहां बिल्कुल गामा किरण से लेकर के रेडियो तरंग सारे तरह की वहां पर जो है आप लोगों को तरंगे जो है मिल रही थी, ठीक है। तो उन्होंने काफी सारे एक्सपेरिमेंट करके देखे, जैसे कि अगर दृश्य प्रकाश की ही बात करेंगे तो लाल रंग की दृश्य प्रकाश की जो तरंग दैर्ध्य होती है वो बहुत ज्यादा अधिक होती है, है ना, लेकिन उनकी आवृत्ति कम होती है, है ना। उसी तरीके से जो बैंगनी कलर होता है उनका तरंग दैर्ध्य बहुत कम होता है, लेकिन उसकी आवृत्ति बहुत अधिक होती है। और यहाँ पर जब हम प्रकाश विद्युत प्रभाव की बात करते हैं तो यहाँ पर आवृत्ति का खेल होता है, इस बात को हम समझेंगे आगे, ठीक है। तो इस तरीके से मैं आपको बस एक बता रही हूं कि यहाँ इस तरीके से बहुत सारी जो है मतलब कहानियां बनी हैं और प्रयोग और शोध होते चले आए हैं। फाइनली 1887 में हर्ट्ज जी ने क्या किया, हर्ट्ज जी ने देखा कि जब विद्युत विसर्जन नलिका, ठीक है, इसको हम लोग समझेंगे, पहले हम डायग्राम को समझ लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो है इस डायग्राम में आप देख पा रहे हो बीच का जो हिस्सा है, यहाँ पर ये जो बीच का हिस्सा है एक नलिका है, एक ट्यूब है, ठीक है। अब यहाँ पर इस नलिका में, इस ट्यूब में जो है एक हम लोगों ने ऋणात्मक प्लेट लिया है और यहाँ पर एक जो है धनात्मक प्लेट लिया है। क्या लिया है, एक जो है ऋणात्मक प्लेट लिया है, एक धनात्मक प्लेट लिया है, और यहाँ पर एक ऋणात्मक और एक धनात्मक प्लेट में ये जो है क्या है, गैल्वेनोमीटर, जिसको हम क्या कहते हैं, धारा मापी कहते हैं। इसका मतलब ये है कि यहां पर क्या होगा, अगर इलेक्ट्रॉन्स जो है उत्सर्जित होंगे, अगर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन्स का उत्सर्जन क्या होगा, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन होगा। तो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन मतलब कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स जो है प्रवाहित होंगे। अगर इलेक्ट्रॉन्स प्रवाहित होंगे इसका मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो है इसको एक विद्युत परिपथ से जोड़ दिया गया है, तो यहाँ पर क्या होगा, विद्युत धारा का प्रवाह होगा। और यहाँ पर ये जो धारा मापी या फिर गैल्वेनोमीटर है वो क्या करेगा, धारा का विक्षेप देने लग जाएगा। ठीक है, तो जब विद्युत का प्रवाह शुरू होगा, विद्युत धारा का प्रवाह शुरू होगा, तभी यहाँ पर धारा मापी में विक्षेप हम लोगों को मिलेगा। धारा मापी में विक्षेप मिल रहा है, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो रहा है। ठीक है, और इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होना अगर बंद हो जाएगा तो फिर से धारा मापी का विक्षेप कम हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, मतलब यहां पर हम इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जित कराते हैं ना, तो यहाँ पे उत्सर्जित कराने से रोकना कैसे है इसकी भी चर्चा आएगी, समझेंगे उस बात को। पर देखते हैं यहाँ पर प्रकाश विद्युत प्रभाव के बारे में कि जब विद्युत विसर्जन नलिका की ऋण प्लेट पर पराबैंगनी विकिरणें डाली जाती है, पराबैंगनी किरणें डाली जाती है, तो ये देख लो भाई, यहां पर जो है पराबैंगनी किरणें यूवी रेस, ठीक है, ये क्या है, यूवी रेस, पराबैंगनी किरणें यहां पर क्या कहां पर डाली जा रही है, तो ऋण प्लेट पर। कहां पर डाली जा रही है, ऋण प्लेट पर डाली जा रही है। तो होता क्या है कि इस ऋण प्लेट पर जब हम डालते हैं तो विद्युत विसर्जन अधिक सुगमता से होता है। इसके एक वर्ष पश्चात हालवेश ने प्रयोग द्वारा इसकी पुष्टि की। ठीक है, मतलब कि हर्ट्ज जी ने ये चीज बताया कि भाई यहाँ पर से इलेक्ट्रॉन्स निकलेगा। बाद में जो है हालवेश जी ने जो है इसकी वापस से पुष्टि करी कि हाँ भाई हर्ट्ज भाई जो है वो सही कह रहा है। क्या, हर्ट्ज भाई जो है वो सही कह रहा है। ठीक है, एक बार फिर से बताती हूँ कि प्रकाश की जो है पराबैंगनी किरणें यहाँ पर जो है ट्यूब के अंदर दो तरह की जो प्लेट रखी गई है, ऋण और धन प्लेट। तो ऋण प्लेट पर जब पड़ती है तो ऋण प्लेट पर पड़ने के बाद ये क्या करती है, इलेक्ट्रॉन्स को उत्सर्जित करती है। ये हम लोगों को कैसे पता चला, जब यहाँ पर इस परिपथ में विद्युत धारा का प्रवाह हुआ तो इस धारा मापी के विक्षेप के कारण पता चला, जो कि बाद में जो है हालवेश जी के द्वारा भी क्या करा गया, बिल्कुल उस चीज को जो है पुष्टि किया गया कि हाँ भाई सही हो रहा है। अब हमको ये देखना है कि हालवेश जी ने क्या क्या देखा। ठीक है, तो हालवेश जी ने ये देखा कि जब भी ऋण प्लेट पर क्या हो रही है, पराबैंगनी प्रकाश की किरणें डाली जाती है, तो तुरंत ही क्या हो जाता है, परिपथ में विद्युत धारा प्रवाहित होने लगती है। मतलब कि जैसे ही यहाँ पर यूवी रेस डाली गई तो तुरंत ही क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन्स जो है उत्सर्जित होने लग गया। और इलेक्ट्रॉन्स उत्सर्जित होने लग गया मतलब कि इलेक्ट्रॉन्स के प्रवाह के कारण, इलेक्ट्रॉन्स के प्रवाह के कारण हम लोगों को यहाँ पर क्या प्राप्त हो गई, विद्युत धारा प्राप्त हो गई। ठीक है, अब जैसे ही हम पराबैंगनी किरण को डालना बंद कर देते हैं तो होगा क्या, जैसे ही हम पराबैंगनी किरण को डालना बंद कर देंगे तो धारा का विक्षेप क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। जैसे ही डालना बंद करेंगे वैसे ही धारा का विक्षेप क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद यदि पराबैंगनी किरणें धन प्लेट पर डाली जाती है तब कोई धारा प्रवाहित नहीं होती है, तब कोई धारा प्रवाहित नहीं होती है। हालवे स्वयं इस घटना का कारण ना बता सके। मतलब कि अब यहाँ पर बात यही है कि मान लो कि यहाँ पर धन प्लेट पर डाले, ठीक है, होगा क्या, मान लो कि यहाँ पर क्या करें, धन प्लेट पर प्रकाश की किरण डाले तो होगा क्या, अब धन प्लेट में तो देखो मतलब कि इलेक्ट्रॉन्स जो मतलब धनात्मक प्लेट है, धनात्मक प्लेट है, तो वहां पर से तो कोई इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होंगे नहीं, है कि नहीं। अब जैसे कि अगर हम प्रोटॉन की बात करें अगर, तो प्रोटॉन तो अपने नाभिक से बहुत ही ज्यादा कस के बंधे रहते हैं, हालांकि वहां पर साइंटिस्ट ने उस चीज को एक्सप्लेन नहीं कर पाए उस चीज को, पर अगर आप इतना साइंस पढ़ चुके हो, समझ चुके हो, तो देखो सिंपल सी बात है कि यहाँ पर ऋण प्लेट से ही क्या होगा, अगर मान लो कि ऋणात्मक है तो उसके पास इलेक्ट्रॉन्स है, मुक्त इलेक्ट्रॉन्स है, तो मुक्त इलेक्ट्रॉन्स ही क्या करते हैं, गति करते हैं, प्रोटॉन्स तो गति करते हैं ही नहीं, तो जिसके पास मुक्त इलेक्ट्रॉन्स होगा वही तो देगा, वही तो उत्सर्जित होगा, यहाँ पर है ही नहीं तो हुआ ही नहीं, कुछ नहीं हुआ, ठीक है। तो ये दूसरा हो गया। इसके बाद 1998 में क्या हुए, जे जे थॉम्सन जी आए। कौन आए? जे जे थॉम्सन जी आए। उन्होंने क्या सिद्ध किया कि प्रकाश के गिरने पर धातु की प्लेट से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं। मतलब कि उन्होंने जो है इस प्रकाश विद्युत उत्सर्जन के बारे में बताया कि जब प्रकाश जो है धातु की प्लेट पर गिरते हैं तो यहाँ पर क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स उत्सर्जित होते हैं। ये किन्होंने बताया? तो ये बताया जे जे थॉम्सन जी ने। उसके बाद 1898 के बाद सन 1900 में कौन आए? लेनार्ड आए। तो इन्होंने क्या बताया कि जब ऋण प्लेट पर पराबैंगनी किरणें डाली जाती है तो उससे निकले इलेक्ट्रॉन धन धन प्लेट के द्वारा आकर्षित कर लिए जाते हैं, जिससे विद्युत परिपथ क्या हो जाता है, पूरा हो जाता है। अब देखो यहां पर जो है विद्युत धारा का प्रवाह हो क्यों रहा था, तो विद्युत धारा का प्रवाह इसलिए हो रहा था कि जैसे ही यहां से इलेक्ट्रॉन्स जो है क्या होते हैं, उत्सर्जित होते हैं, क्योंकि ये क्या है, धनात्मक प्लेट है, तो धन आवेश क्या करेंगे, ऋण आवेश को आकर्षित करेंगे। क्या करेंगे, धन आवेश जो है ऋण आवेश को आकर्षित करेंगे, और आकर्षण के कारण जब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स जो है धन आवेशित प्लेट की तरफ खींचा चला आएगा, खींचा चला आएगा, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा कि जो विद्युत परिपथ है वो क्या हो जाएगा, पूरा हो जाएगा, विद्युत परिपथ पूर्ण हो जाएगा। अब जब विद्युत परिपथ पूरा होगा तभी तो विद्युत धारा बहेगी ना। जैसे कि स्विच खुला रहता है तो विद्युत परिपथ क्या होता है, खुला होता है, तो स्विच को जब हम बंद करते हैं, विद्युत परिपथ जब पूरा होता है, बंद होता है, तभी उसमें विद्युत धारा बहती है, है कि नहीं। ये हो गया। इसके बाद धन प्लेट पर किरणें डालने से धन प्लेट से निकले इलेक्ट्रॉन ऋण प्लेट पर नहीं आ पाते, क्योंकि इलेक्ट्रॉनों पर ऋण आवेश होता है। मतलब कि चलो, मतलब यहां पर यह भी बता दिया गया बाद में कि यहां पर जब धन प्लेट है, यहां पर ऋण प्लेट है, ठीक है, तो यहां पर जब प्रकाश की किरणें डालते हैं, ठीक है, तो मान लो कि इस प्लेट से इलेक्ट्रॉन, मान लो कि जैसे कि कुछ कम रूप में रहता है ना, तो मान लो निकलेगा भी तो क्या होगा कि यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर मौजूद है ऋणात्मक प्लेट पे, तो होगा क्या, ये जो है इसको प्रतिकर्षित करेंगे एक दूसरे को, ठीक है। अब प्रतिकर्षित करने के कारण, प्रतिकर्षण के कारण क्या होगा, ये बाहर नहीं आ पाएंगे। तो पहले साइंटिस्ट नहीं बता पाए थे, लेकिन हम जो physics पढ़े हैं उसके अनुसार एक अंदाजा लगा रहे थे कि भाई धनात्मक प्लेट है तो उसके पास बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं होंगे, ठीक है। चलो मान लो कि कुछ मात्रा में होंगे, मतलब कि माइनॉरिटी, मतलब थोड़े कम मात्रा में अगर होंगे भी तो होगा क्या, प्रतिकर्षण, जिसकी वजह से वो ऋणात्मक प्लेट की तरफ आएंगे नहीं और जिसकी वजह से परिपथ पूरा नहीं हो पाएगा, और परिपथ पूरा नहीं हो पाएगा तो परिपथ में विद्युत धारा प्रवाहित हो नहीं पाएगी। तो अतः प्रकाश किरणों के प्रभाव से धातु के इलेक्ट्रॉन के उत्सर्जन की इस घटना को हम क्या कहते हैं, प्रकाश विद्युत प्रभाव या फिर प्रकाश विद्युत उत्सर्जन कहते हैं। प्रकाश द्वारा उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों को प्रकाश इलेक्ट्रॉन, फोटो इलेक्ट्रॉन अंग्रेजी में बोलते हैं फोटो इलेक्ट्रॉन, ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं इसके बारे में। फोटो इलेक्ट्रॉन हाँ कहा जाता है, तथा उत्पन्न धारा को प्रकाश विद्युत धारा कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रकाश विद्युत धारा कहते हैं। इस घटना के लिए लघु तरंग दैर्ध्य, ठीक है, मतलब तरंग दैर्ध्य जो है वो कैसा होना चाहिए, छोटा होना चाहिए, और आवृत्ति कैसी होनी चाहिए, तो आवृत्ति जो है उच्च होनी चाहिए। तो आवृत्ति को इस तरीके से न्यू से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। आवृत्ति को कैसे प्रदर्शित करते हैं, न्यू से। तरंग दैर्ध्य को लैम्डा से, तो तरंग दैर्ध्य कम होना चाहिए। हम लोगों ने जो विद्युत चुंबकीय तरंग चैप्टर जो पढ़ा है तो उसमें हम लोगों ने तरंग दैर्ध्य और आवृत्ति के बारे में समझा है, है कि नहीं। तो तरंग दैर्ध्य कम होना चाहिए और आवृत्ति अधिक होनी चाहिए, तब जाके यहाँ पे क्या होगा, प्रकाश विद्युत उत्सर्जन होगा, ठीक है। दीर्घ तरंग दैर्ध्य के लिए क्या होगा, प्रकाश दीर्घ तरंग दैर्ध्य के लिए और निम्न आवृत्ति के लिए प्रकाश की अपेक्षा अधिक प्रवाहित, मतलब कि उसमें ज्यादा इतना प्रभावी इतना नहीं होता, ठीक है। तो यहां पर यह होना चाहिए तरंग दैर्ध्य कम और आवृत्ति ज्यादा, बस इतनी ही बात याद रखो, ठीक है। अब इसके बाद हम बात करेंगे किसकी, हर्ट्ज और लेनार्ड के प्रयोगों के बारे में। तो जैसे हर्ट्ज जी ने बताया, उसके बाद हालवेग नाम के साइंटिस्ट की हम लोगों ने बात करी थी, ठीक है। तो अब पर्टिकुलर हम इनके जो है प्रेक्षण की बात करते हैं कि इन्होंने क्या क्या प्रेक्षण किया। तो दो साइंटिस्ट थे भाई, तीन साइंटिस्ट, हर्ट्ज, लेनार्ड और मिलिकन। तो एक से भले दो, दो से भले तीन, इसीलिए कहते हैं कि ग्रुप स्टडी करना चाहिए, क्योंकि होता है कि अगर मान लो कि एक को समझ में ना आए तो दूसरे को जरूर समझ में आता है, दूसरे को ना आए तो तीसरे को जरूर समझ में आता है। अगर तीनों में से किसी एक को भी समझ में आया तो होगा क्या कि वो अपने दोस्त को जरूर उस चीज को क्लियर कर पाएगा, क्लियर कर पाएगा। तो इसीलिए ग्रुप स्टडी अच्छी होती है। वैसे ही यहाँ पर क्या किया जा रहा है, साइंटिस्ट लोग जो है वो मिलकर खोज कर रहे हैं, ठीक है। तो कुछ मैं तुझे बता दूं, तू कुछ तू मुझे बता दे, मतलब कि दो फ्रेंड्स अगर हैं तो एक दूसरे को भी वो क्या कर सकते हैं, मदद कर सकते हैं आगे बढ़ने में। तो बिल्कुल वही यहाँ पर साइंटिस्ट के द्वारा भी किया जा रहा है। हर्ट्ज, लेनार्ड और मिलिकन ने प्रकाश विद्युत उत्सर्जन पर अपने बहुत सारे प्रयोग किए। उन्होंने भिन्न भिन्न धातुओं के प्लेट लेकर उन पर विभिन्न आकृतियों तथा विभिन्न तीव्रताओं का प्रकाश डाला। प्रत्येक दशा में उत्सर्जित प्रकाश इलेक्ट्रॉनों की ऊर्जा, प्रत्येक दशा में उत्सर्जित प्रकाश इलेक्ट्रॉनों की ऊर्जा एवं प्रकाश धारा की प्रबलता को मापा। ठीक है, ये बात को समझना। हो क्या रहा है यहां पर जो है प्रकाश किरणें मान लो कि क्या हो रही है, ऋणात्मक प्लेट पर आ रही है, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या हो रहे हैं, इलेक्ट्रॉन्स जो है उत्सर्जित हो रहे हैं। अब यहाँ पर ये जो इलेक्ट्रॉन्स उत्सर्जित हो रहे हैं तो इन इलेक्ट्रॉन्स की वजह से हम लोगों को क्या प्राप्त होगी, विद्युत धारा प्राप्त होगी। ठीक है, तो यहाँ पर ये इलेक्ट्रॉनों की एक तो फोटो इलेक्ट्रॉन्स है ये, तो इनकी ऊर्जा होगी, फोटो इलेक्ट्रॉन्स की क्या होगी, फोटो इलेक्ट्रॉन्स की ऊर्जा होगी। और यहाँ पर जो विद्युत धारा बह रही है इस विद्युत धारा की प्रबलता होगी, कितनी प्रबल विद्युत धारा बह रही है। ठीक है, तो इनको इन्होंने जो है मिलके नाप डाला। ठीक है, इन प्रयोगों के आधार पर उन्होंने प्रकाश विद्युत उत्सर्जन के संबंध में बहुत सारे रिजल्ट उन लोगों को प्राप्त हुए। ठीक है, ये वही पिक्चर है एज it is, बिल्कुल यहाँ पर एक ट्यूब ली गई है और इस ट्यूब के द्वारा यहाँ पर जो है प्रकाश की किरण को आपतित कराया जा रहा है। यहाँ पर ऋणात्मक प्लेट है, यहाँ पर धनात्मक प्लेट है, ऋणात्मक प्लेट को P1, धनात्मक प्लेट को P2, है ना। और यहाँ पर जब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो रहा है तो ये परिपथ पूर्ण हो रहा है और परिपथ के पूर्ण होने के कारण यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर परिपथ जैसे ही पूर्ण होगा वैसे ही यहाँ पर विद्युत धारा का प्रवाह होगा। और यहाँ पर देखो वोल्ट मीटर निकल लगाया गया है तो कितना विभव लगाया जा रहा है इसको नापने के लिए बैटरी के द्वारा। और यहाँ पे देखो अमीटर भी लगाया गया है, तो अमीटर किसको किस लिए लगाया गया है, तो बेटा अमीटर जो है यहाँ पर कितनी विद्युत धारा की प्रबलता है इसको नापने के लिए यहाँ पर क्या निकाल लगाया गया है, अमीटर लगाया गया है। और यहाँ पर ये जो इस तरीके से तार जो बनाया गया है ना, वो इसके लिए कि इसकी दिशा को परिवर्तित किया जा सके, मतलब बैटरी को जैसे कि इधर धन और ऋण है तो बैटरी को निकाल के नहीं पलटेंगे, यहाँ पर तार को पलट देंगे, तार के क्लिप को पलट देंगे तो पलट जाएगा, इसलिए वो जो है बनाया गया है। तो ये डायग्राम आपको बनाना है अगर आपको हर्ट्ज और लेनार्ड के प्रयोग अगर आपको पूछता है तो, प्रकाश विद्युत उत्सर्जन पूछता है, प्रकाश विद्युत प्रभाव पूछता है, तो यहाँ पर आपको ये डायग्राम भी बनाना पड़ेगा। आप जो है यहाँ पर प्रकाश विद्युत प्रभाव दर्शाने के लिए आप ये डायग्राम बनाओगे और प्रकाश विद्युत उत्सर्जन को दर्शाने के लिए आप ये डायग्राम बनाओगे। समझ रहे हो अंतर? यहाँ पे उत्सर्जन किस तरीके से हो रहा है, ये पर्टिकुलर केवल और केवल प्लेट को लगा करके यहाँ पर दिखाया गया है, लेकिन यहाँ पर जो है पूरा जो है इफेक्ट, मतलब कि किस तरीके से वो प्रयोग किया गया, वो प्रकाश विद्युत प्रभाव को दर्शाया जा रहा है। देखो तो इनमें अंतर है, इन चीज को आपको जो है समझना है। ठीक है, अब इन्होंने जो हर्ट्ज जी ने और लेनार्ड जी ने जो प्रयोग किए, इन प्रयोगों के आधार पर इस प्रयोग में एक निर्वातित नलिका के भीतर क्या कर दी गई, धातु की दो प्लेट, वही है जो मैं ऑलरेडी आपको यहाँ पर समझा चुकी हूं, है ना। धातु की दो प्लेट P1 और P2, आपके मतलब आपको ज्यादा बेहतर से समझ में आए कि कैसे आपको लिखना है, क्या मैंने समझाया, तो उसके लिए मैंने लिखा हुआ ले आया है। तो जो चीज मैंने आपको समझाई है कि दो प्लेट है P1 और P2, कुछ दूरी पर रखा गया है और यहाँ पर जो है बिल्कुल एक क्वार्ट्ज की खिड़की है जहां पर से क्या हो रही है, प्रकाश की किरण आपतित हो रही है। आपतित होने के बाद क्या होगा, मतलब कैथोड प्लेट पर क्या होगा, मतलब कि इसे कैथोड प्लेट भी कहते हैं। इन प्लेटों का संबंध एक सुग्राही अमीटर जोड़ दिया गया है, वोल्ट मीटर जोड़ दिया गया है। इन सब चीजों का एक्सप्लेनेशन है, चाहो तो आप स्क्रीनशॉट ले ले सकते हो। सारी चीज मैं आप लोगों को समझा चुकी हूँ कि यहाँ पर ध्रुव दिशा परिवर्तक क्यों लगाया गया है, विभवांतर लगाया जाता है, विभवांतर को हम परिवर्तित भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो कि विभवांतर को हम लोग जो है इधर आगे पीछे करके क्या कर सकते हैं, विभवांतर की मात्रा को परिवर्तित भी कर सकते हैं। अधिक प्रबलता की, कम प्रबलता की, जैसे कि ये सब कब होता है, जब आप लोग रियल प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट करते हो तब इस तरीके से किस तरीके से होता है उसका पूरा व्याख्या होता है। तो वह वही व्याख्या है, ऑलरेडी मैंने आपको समझा दिया गया है, है ना। और वोल्ट मीटर के द्वारा विभवांतर को नापते हैं, अमीटर के द्वारा विद्युत धारा की प्रबलता को नापते हैं, और विद्युत धारा की प्रबलता से ही जो है फोटो इलेक्ट्रॉन की कितनी ऊर्जा है ये इसका पता लगाया जा सकता है। ठीक है, अब जो एक्सपेरिमेंट करा गया, एक्सपेरिमेंट जो किया गया हर्ट्ज जी के द्वारा, लेनार्ड जी के द्वारा, मिलिकन जी के द्वारा, तो वहां पर प्रकाश की तीव्रता का क्या प्रभाव होता है ये हम लोगों को यहाँ पर ग्राफ के माध्यम से समझना है। ठीक है, प्रकाश की तीव्रता का क्या होता है, जैसे कि मान लो कि यहाँ पर प्रकाश की किरण आपतित कराई जा रही है प्लेट पर। ठीक है, तो मान लो कि यहाँ पर जैसे कि मान लो कि यहाँ पर मान लो कि 50 वाट का बल्ब लगाया गया था, बाद में इस बल्ब को 100 वाट का लगाया गया मान लो, तो जाहिर सी बात है जितने ज्यादा वाट का बल्ब होगा उतनी ज्यादा मात्रा में जो है प्रकाश आपतित होगा, तो प्रकाश की तीव्रता उतनी ज्यादा होगी। ठीक है, तो जैसे जैसे हम क्या करते हैं प्रकाश की तीव्रता, मतलब कि मान लो कि 50 वाट के बल्ब की जगह 100 वाट के बल्ब से प्रकाश किरण वहां पर आपतित हुई, तो यहां पर क्या हो गई, तीव्रता जो है प्रकाश की जो तीव्रता है वो बढ़ा दी गई, बढ़ गई। तो जैसे ही यहां पर प्रकाश की तीव्रता बढ़ी तो जो विद्युत धारा की प्रबलता है वो भी बढ़ी। क्या बढ़ी? विद्युत धारा की जो प्रबलता है वो भी बढ़ी। तो हो क्या रहा है कि जैसे जैसे हम यहाँ पर प्रकाश की तीव्रता को आगे बढ़ाते जा रहे हैं, जैसे जैसे हम यहाँ पर प्रकाश की तीव्रता को अब आगे बढ़ाते जा रहे हैं, वैसे वैसे यहाँ पर क्या होते जा रहा है, विद्युत धारा का मान भी क्या हो रहा है, बढ़ते जा रहा है। और जब यहाँ पर ये जो प्रेक्षण हम लोगों ने प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट जो किया, ठीक है, इनके मानों को जब हम लोगों ने मिलाया, ठीक है, तो हम लोगों को क्या प्राप्त हुआ, यहाँ पर एक सरल रेखा के रूप में हम लोगों को ग्राफ प्राप्त हुआ। ठीक है, तो ये क्या दर्शाता है, प्रकाश की तीव्रता का प्रभाव दर्शाता है कि प्रकाश की तीव्रता के बढ़ने के साथ साथ जो यहाँ पर एक्सपेरिमेंट हम लोगों ने किया वहां पर जो विद्युत धारा की प्रबलता है वो भी क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। क्या होती जाएगी, जो विद्युत धारा की प्रबलता है वो भी बढ़ती जाएगी। ठीक है, अब विभव के प्रभाव की बात करते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक्सपेरिमेंट में आप लोगों ने देखा था ना कि यहाँ पर ये जो विभव है इसको भी क्या करा जा सकता है, यहाँ पर इसको जो है आगे पीछे लेकर के हम खिसका करके क्या कर सकते हैं, इसको चेंज कर सकते हैं, है ना, मतलब उसके मान को बदल सकते हैं। जब उसके मान को बदलेंगे तो हमको यहाँ पर देखना क्या है, विभव के बारे में हमको समझना है, विभव का प्रभाव हम लोगों को देखना है। ठीक है, तो अगर हम लोग मान लो कि अगर यहां पर विभव को चेंज नहीं कर रहे हैं, विभव को चेंज नहीं कर रहे हैं, यहां पर जो है हमारी जो प्रकाश की तीव्रता है, तो प्रकाश की तीव्रता, तो देखो तीव्रता को हम लोगों ने बढ़ाया तो धारा बढ़ी, तीव्रता को हम लोगों ने बढ़ाया तो क्या हुआ हमारे पास, विद्युत धारा का मान बढ़ा। विद्युत धारा का मान बढ़ा, जैसे कि मान लो पहले I1 था, I1 से बढ़ करके I2 गया, I2 से बढ़ करके क्या हुआ, I3 गया। लेकिन अगर हम विभव की बात करें तो विभव जो है उतना का ही उतना रहेगा, विभव जो है उतना का ही उतना रहेगा। यहां पर आप देख सकते हो एक कांस्टेंट वैल्यू है विभव की, लेकिन यहां पर एक आपको नया टर्म मिल रहा है, निरोधी विभव। ठीक है, निरोधी विभव। तो पहले आपको मैं ये समझा दूं कि यहां पर ये जो निरोधी विभव होता है वो क्या होता है, निरोधी विभव। ठीक है, तो बेटा यहां पर आप ये समझना कि आपके पास जो ट्यूब थी, ठीक है, इस ट्यूब में आपके पास दो प्लेट थी, एक ऋणात्मक प्लेट और एक धनात्मक प्लेट। ठीक है, अब हो क्या रहा था कि इस ऋणात्मक प्लेट पर जो है प्रकाश की किरण आ रही थी, जिसकी वजह से यहां पर क्या हो रहा था, इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन हो रहा था। ठीक है, अब इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन जब हो रहा था तो ये हो क्या रहा है कि यहां पर इस धनात्मक प्लेट से आकर्षित हो रहा है। ठीक है, धनात्मक प्लेट से आकर्षित हो रहा है और आकर्षित होने के कारण यहाँ पर विद्युत परिपथ पूरा हो जा रहा है, जिसकी वजह से हमको विद्युत धारा मिल रही है। लेकिन अगर हम लोगों को इस इलेक्ट्रॉन के उत्सर्जन को रोकना है, इलेक्ट्रॉन के उत्सर्जन को अगर हम लोगों को क्या करना है, इलेक्ट्रॉन के उत्सर्जन को रोकना है, ठीक है, तो कैसे रोक सकते हैं, कोई बता सकता है क्या? अभी कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। अगर हमको इलेक्ट्रॉन के उत्सर्जन को रोकना है तो हम यहां पर ऐसा क्या करें, हम यहां पर ऐसा क्या करें जिससे जो है यहां पर इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन है वो रुक जाए। ऐसा क्या करें कि इसके इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन जो है वो क्या रुक जाए। ठीक है, तो कैसे रुकेगा मैं आप लोगों को बताती हूं। यहां पर इलेक्ट्रॉन्स के उत्सर्जन को रोकने के लिए, ठीक है, यहां पर ये जो धनात्मक प्लेट है, ठीक है, धन प्लेट जो है, यहां पर जो धन प्लेट का विभव है, यहां पर जो धन प्लेट का विभव है, ठीक है, धन प्लेट के विभव को देखो, यहां पर पहले इसको करेक्ट कर लो, यहां पे ऋणात्मक और यहां पे धनात्मक आएगा, है ना। हमको क्या करना पड़ेगा, यहां पर जो हम विभव लगा रहे थे, ठीक है, तो जिसकी वजह से यहां पर इस धन प्लेट पर जो है धनात्मक विभव और यहां पर ऋण प्लेट पर जो है क्या है, ऋणात्मक विभव, ऋण विभव, और यहाँ पे क्या है, धन विभव। लेकिन हमको यहां पर करना क्या है, इलेक्ट्रॉन्स के उत्सर्जन को रोकने के लिए यहां पर जो हमारा धनात्मक प्लेट का विभव है, इस धनात्मक प्लेट के विभव को, विभव का मान कम करते करते, कम करते करते हमको क्या करना होगा, ऋण में ले जाना होगा। कहां ले जाना होगा, ऋण मान में ले जाना होगा, ऋण मान में ले जाना होगा। क्यों?
क्यों? जब इस धन प्लेट का मान ऋणात्मक हो जाएगा, जब इस धन प्लेट का मान क्या हो जाएगा, ऋणात्मक हो जाएगा, तो यहां से उत्सर्जित होने वाले इलेक्ट्रॉन से यहां पर क्या हो जाएगा, प्रतिकर्षण। क्या हो जाएगा, प्रतिकर्षण। अब जब प्रतिकर्षण होगा तो क्या हो जाएगा कि यहां पर बीच में जो है इलेक्ट्रॉन्स जो है, उधर के इलेक्ट्रॉन्स उधर रह जाएंगे और इधर के इलेक्ट्रॉन्स इधर ही रह जाएंगे, जिसकी वजह से यहां पर बीच में गैप हो जाएगा। अब बीच में गैप हो गया तो मतलब क्या हो गया, परिपथ पूरा नहीं हो पाया। क्या हो गया, अब परिपथ जो है अधूरा हो गया, परिपथ खुला हो गया, है ना, अधूरा नहीं खुला हो गया, खुल गया परिपथ। अब खुला हो गया परिपथ, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, जो यहां पर विद्युत धारा बह रही थी ये बहना बंद हो जाएगा। विद्युत धारा जो बह रही थी वो बहना बंद हो जाएगा। यहां पर जो हम यहां पर प्रकाश जो दे रहे हैं, यहां पर जो है क्या, जो हम यहां पर निरोधी विभव की हम बात करें, यहाँ पर प्लेट पर जब हम कितना भी प्रकाश दे, यहाँ पर हम प्रकाश की तीव्रता को भी हम आई से ही प्रदर्शित करते हैं, है ना। प्रकाश की तीव्रता को कितना भी हम बढ़ा ले, कितना भी हम बढ़ा ले, ठीक है। यहां पर ये जो निरोधी विभव है इसको हम V0 अक्षर से प्रदर्शित करते हैं, निरोधी विभव इसको हम प्रदर्शित करते हैं V0 अक्षर से। इसका मान क्या होता है, ऋणात्मक होता है, क्योंकि हम इसको क्या करते हैं, धन प्लेट को ऋण में बदलते हैं और इतना ऋण में बदलते हैं कि यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं धनात्मक प्लेट की ओर, वो आकर्षित ना होकर के प्रतिकर्षित होना शुरू हो जाए, आकर्षित ना होकर के प्रतिकर्षित होना शुरू हो जाए और इलेक्ट्रॉन्स का उत्सर्जन जो है वो रुक जाए। तो ये जो निरोधी विभव का मान है ना, ये जो निरोधी विभव का मान कितनी भी तीव्रता बढ़ा लो फिक्स रहेगा। तो जब ये फिक्स रहेगा तो फिर इस तरीके से ग्राफ बनेगा, किसके किसके बीच में, विभव के बीच में और जो प्रकाश की धारा है, है ना, प्रकाश की धारा, जो प्रकाश की धारा मतलब यहाँ पर प्रकाश की तीव्रता की बात करी जा रही है जो यहाँ पर ऋण प्लेट पर आपतित हो रहा है। इस परिपथ में बहने वाली धारा अलग है, इस परिपथ में बहने वाली धारा अलग है, है ना। यहाँ पर जो है इस प्रकाश की तीव्रता या फिर प्रकाश की धारा की बात की जा रही है। समझ में आई बात? चलो वेरी गुड। निरोधी विभव समझ में आ गया। आवृत्ति के प्रभाव की हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर आवृत्ति का प्रभाव वैसे तो हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन सीधी सी बात है आवृत्ति क्या होगी, आवृत्ति जो है जितनी ज्यादा होगी, ठीक है, क्या होगी, आवृत्ति जितनी ज्यादा होगी। वैसे यहाँ पर ग्राफ में देखो, सबसे पहली बात क्या देख रहे हैं यहाँ पे ग्राफ में, देखो यहाँ पे जो है आवृत्ति बनाई गई है, ठीक है, आवृत्ति यहाँ पर दर्शाई गई है। मान लो कि आवृत्ति जब थोड़ी कम है फिर उससे बढ़ा रहे हैं, फिर और बढ़ा रहे हैं, पहली आवृत्ति कम है, उसकी आवृत्ति देखो V1 यहाँ पर थोड़ा मतलब कि V1 जो है कम है किसकी तुलना में, V2 की तुलना में, ठीक है, V2 की तुलना में कम है। और आवृत्ति को और बढ़ा दिया हमने, फिर और आवृत्ति को क्या करा, तीसरी आवृत्ति को और हम लोगों ने क्या करा, V2 से भी ज्यादा बढ़ा दिया। तो हो क्या रहा है, जितनी बार यहाँ पर आवृत्ति बढ़ती जाएगी, तो जो हम लोगों ने यहाँ पर प्रभाव देखा है, ठीक है, यहाँ पर जितनी बार हम क्या करेंगे, यहाँ पर आवृत्ति को हम बढ़ाते जाएंगे, प्रकाश की आवृत्ति जो यहाँ पर आपतित हो रही है, इतनी बार जितनी बार बढ़ाते जाएंगे, होगा क्या, इलेक्ट्रॉन्स का उत्सर्जन जो है उतना ज्यादा अधिक होगा। और ये इलेक्ट्रॉन्स के उत्सर्जन की जो गतिज ऊर्जा की हम बात करते हैं, गतिज ऊर्जा, ठीक है, ये उतना ही ज्यादा अधिक होगा, ठीक है। लेकिन गतिज ऊर्जा का निरोधी विभव के साथ, हाँ, गतिज ऊर्जा का निरोधी विभव के साथ अगर हम संबंध देखें तो क्या संबंध होता है, जो गतिज ऊर्जा होती है, गतिज ऊर्जा, अधिकतम गतिज ऊर्जा जो होती है ये होती है EV naught, मतलब कि यहाँ पर E electron है, V naught जो है ये आपका निरोधी विभव है। तो होगा क्या, यहाँ पर जितने ज्यादा जो है प्रकाश की किरण जितनी ज्यादा आवृत्ति से आएगा उतना ज्यादा क्या होगा, उतना ज्यादा गतिज ऊर्जा अधिक होगा। जितना ज्यादा गतिज ऊर्जा अधिक होगा उतना ही ज्यादा यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स का उत्सर्जन अधिक होगा, लेकिन यहाँ पर निरोधी विभव उतना ही कम होता जाएगा। तो यहाँ पर आपको ग्राफ जो है वो ये दर्शा रहा है कि जैसे जैसे हम क्या करते जाते हैं, आवृत्ति को बढ़ाते जाते हैं, तो निरोधी विभव का मान जो है कम होता जाता है। अब आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि जो ऋणात्मक मान है इधर लेफ्ट साइड बढ़ने से ऋणात्मक मान है वो कम होते जाते हैं, तो यहाँ पर आवृत्ति के बढ़ने के साथ निरोधी विभव का मान कम होते जा रहा है और गतिज ऊर्जा का मान बढ़ते जाएगा, गतिज ऊर्जा का मान जो है वो बढ़ते जाएगा। तो ये कंक्लूजन हम लोगों को आवृत्ति के प्रभाव से यहाँ पर मिलता है। इसके बाद जो है हम लोगों को प्रकाश विद्युत उत्सर्जन के नियमों के बारे में पढ़ना है। तो भाई जो नियम है अभी तक के आप लोगों ने जो समझा है उसी से ही रिलेटेड होंगे, तो सारी चीजें हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर ली है, तो इसका बस हम लोग एक क्विक व्यू लेंगे, ठीक है। तो लेनार्ड और मिलियन के जो भी प्रयोग हुए वहां पर उनके आधार पर हम लोगों ने क्या क्या देखा। तो सबसे पहले धातु की जो पृष्ठ है वो इलेक्ट्रॉन के उत्सर्जन की दर, यहाँ पर धातु के पृष्ठ पर आपतित प्रकाश की तीव्रता के क्या है, प्रकाश की तीव्रता के अनुक्रमानुपाती है। तो ये हम लोगों ने ग्राफ में ही देख लिया है कि जितना ज्यादा हम यहाँ पर क्या करेंगे, आपतित प्रकाश की तीव्रता को हम क्या करेंगे, बढ़ाते जाएंगे, उतना ज्यादा इलेक्ट्रॉन का एमिशन बढ़ता जाएगा। उत्सर्जित प्रकाश इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम गतिज ऊर्जा, अधिकतम गतिज ऊर्जा जो है आपतित प्रकाश की तीव्रता पर निर्भर नहीं कर रही है, आपतित प्रकाश की तीव्रता पर नहीं कर रही है। ये चीज अभी अभी मैंने आप लोगों को रिलेशन बताया। प्रकाश इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम गतिज ऊर्जा आपतित प्रकाश की आवृत्ति के बढ़ने पर बढ़ती है। जैसे कि हम क्या करेंगे, जैसे जैसे हम आवृत्ति बढ़ाएंगे वैसे वैसे क्या होगा, यहाँ पर गतिज ऊर्जा जो है वो क्या होगी, बढ़ते जाएगी, गतिज ऊर्जा बढ़ती जाएगी। यदि आपतित प्रकाश की आवृत्ति एक न्यूनतम मान से कम है, एक न्यूनतम मान जो है उसको हम इस तरीके से V0 Delhi आवृत्ति से दर्शाते हैं, बात करेंगे इसकी भी, ठीक है। न्यूनतम मान से अगर कम है तो वहां पर कोई भी प्रकार का इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन नहीं होगा, क्योंकि अगर आवृत्ति एक न्यूनतम मान से कम होगी, कम से कम इतनी आवृत्ति तो चाहिए, इससे अगर आवृत्ति कम है तो उससे कम की आवृत्ति के लिए जो है इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन नहीं होगा। इसको हम क्या कहते हैं, देहली आवृत्ति कहते हैं, और इसको जो है हम लोग जो है इस तरीके से न्यू not से दर्शाते हैं, ठीक है। अलग अलग धातुओं के लिए अलग अलग होगा ही, ऑब्वियस सी बात है। प्रकाश के धातु के पृष्ठ पर गिरते ही इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगते हैं, अर्थात प्रकाश के पृष्ठ पर गिरने तथा इलेक्ट्रॉन के पृष्ठ से बाहर निकलने के बीच कोई समय पश्चता नहीं होती, मतलब कि जैसे ही गिरेगा वैसे ही निकलेगा, कोई समय अंतराल नहीं। जैसे ही प्रकाश, मतलब ये समझ जाओ कि ये प्लेट है, प्रकाश आई और इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हुआ, कोई बीच में समय का गैप नहीं रहेगा, तुरंत निकलेगा, तुरंत निकलेगा, ठीक है। अब हम आगे पढ़ेंगे कि जो तरंग सिद्धांत हम लोगों ने पढ़ा था, अभी हम लोगों ने जो है प्रकाश के द्वैत प्रकृति में कण के बारे में हम लोगों ने समझा, तभी तो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन की बात हम लोग कर रहे हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन क्या है, इलेक्ट्रॉन जो है सबसे छोटा कण है, है ना, किसी भी परमाणु का सबसे छोटा कण इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन दोनों ही है, पर इलेक्ट्रॉन यहाँ पर उत्सर्जित हो रहा है तो हम इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं, और इससे जो है इससे छोटा कुछ भी नहीं होता, सबसे न्यूनतम है, सबसे छोटा, ये तो आप लोगों ने पहले चैप्टर में ही पढ़ लिया था। तो प्रकाश विद्युत प्रभाव के कौन से ऐसे अभिलक्षण है जिसकी वजह से हम लोगों को यह पता चलता है कि जो तरंग सिद्धांत है वो बिल्कुल मतलब कि थोड़ा कहना चाहिए कि फेल हो गया है, विफल हो गया है, ठीक है। तो हम इसकी बात कर रहे हैं। यदि प्रकाश तरंग के रूप में है तो प्रकाश की तीव्रता बढ़ने पर क्या होगा, तीव्रता बढ़ने पर तरंगों का आयाम और इस कारण तरंगों के द्वारा जो संचित ऊर्जा है वो भी बढ़ेगी। ये तरंगे धातु के पृष्ठ पर गिरने पर धातु के इलेक्ट्रॉनों को अधिक ऊर्जा प्रदान करेगी, जिससे उत्सर्जित प्रकाश इलेक्ट्रॉनों की ऊर्जा बढ़ेगी, परंतु यह प्रायोगिक तथ्य के विरुद्ध है। मतलब कि कुछ ऐसी चीजें हैं, मतलब यहाँ पर जो आप लोगों को बताया गया है कि मतलब यहाँ पर तीव्रता पर निर्भर नहीं कर रही है, क्योंकि जो हम लोगों ने जब तरंग सिद्धांत पढ़ा था तो वहां पर जो हम लोगों ने कहना चाहिए एक्सपेरिमेंट्स किए थे, ठीक है, तो वहां पर जो ये तथ्य अभी हम लोगों ने पढ़े हैं तो वो जो तथ्य है मतलब बिल्कुल जो है मिसमैच हो रहे हैं। प्रकाश तरंगों के रूप में है, जब तरंगों के रूप में है उस समय जो है ये चीजें जो है मिसमैच हो रही है। तो इस तरह से यहाँ पर जो है हम लोगों ने जब कणों के बारे में पढ़ा तो जो कण के बारे में हम पढ़ रहे हैं वहां पर हम लोगों को एक्यूरेट चीजें जो है मिल रही है, ठीक है। तो इसी तरीके से प्रकाश तरंगों की आवृत्ति कुछ भी हो सकती है, तरंग की कुछ भी आवृत्ति हो सकती है, लेकिन अगर हम कण की बात करेंगे तो कण के लिए मतलब उसका फिक्स मान रहेगा, कोई ऊपर नीचे वैल्यू नहीं होगी, एकदम फिक्स वैल्यू होगी, ठीक है। तो ये चीज हो गया। इसी तरीके से थर्ड वाला भी है कि जो प्रकाश तरंग द्वारा संचरित ऊर्जा धातु के किसी एक इलेक्ट्रॉन को न मिलकर प्रकाशित क्षेत्रफल से उपस्थित सभी इलेक्ट्रॉनों पर वितरित होता है। मतलब ये हो गया कि मतलब सीधी सी बात है कि अगर तरंग के रूप में आ रहा है तो वहां पर्टिकुलर किसी एक जगह पर ही वो सब जगह फैल जाएगा, तरंग के रूप में आ रहा है तो क्या हो जाएगा, फैल जाएगा। लेकिन प्रयोग के अनुसार जो है धातु पर प्रकाश के किरण गिरते ही क्या होता है, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो जाने लगते हैं। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, मतलब कि बिल्कुल कुछ मतलब इस तरीके से कुछ समय यहाँ पर खर्च हो रहा है जब हम तरंग सिद्धांत की बात कर रहे हैं, लेकिन हम जब यहाँ पर कण सिद्धांत की बात करें, कणों के बारे में बात करें, तो यहाँ पर कोई भी समय खर्चा नहीं हो रहा है। ये जस्ट जानकारी के लिए है, इसको आप जस्ट स्क्रीनशॉट लेकर के समझ सकते हो, एक बार रीड कर सकते हो, है ना। मेन जो मुद्दे की बात है आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण, वो हम यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं। यहाँ पर जो आइंस्टीन जी हैं, अब हुआ क्या, बहुत सारे प्रयोग हुए, लेनार्ड ने, मिलिकन ने, हर्ट्ज जी ने और बहुत सारे साइंटिस्ट, जितने भी साइंटिस्ट के नाम आप लोगों ने पढ़े, सभी ने बहुत सारे अलग अलग तरह के जो है अलग अलग तरह से प्रयोग करके मतलब सेम चीज को जो है प्रूव करा कि हाँ भाई हर्ट्ज जी ने जो सबसे पहले कहा था वो चीज होता है। लेकिन जब फाइनली आइंस्टीन जी आए 1905 में, देखो अभी तक के हम लोगों ने ना सन 1900 तक की बात करी थी, अब हम बात कर रहे हैं किसकी, 1905 की। 5 साल बाद आइंस्टीन जी ने क्या कहा कि प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या प्लांक के क्वांटम सिद्धांत के अनुसार करी। ठीक है, प्लांक नियतांक के बारे में आप पढ़े होंगे, बिल्कुल जानते होंगे प्लांक नियतांक, जिसको हम क्या करते हैं, एच से प्रदर्शित करते हैं। इन्होंने जो है प्लांक जी ने क्वांटम सिद्धांत दिया था और यहाँ पर इस सिद्धांत में एक नियतांक लिया गया था जिसको हम प्लांक नियतांक के नाम से जानते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर जब आइंस्टीन जी ने प्रकाश विद्युत प्रभाव की जब मतलब यहाँ पर थ्योरी दी, यहाँ पर जो समीकरण हम लोगों को दिया, तो वहां पर अभी तक तो केवल जो है मतलब थ्योरेटिकली एक्सपेरिमेंट करके सारा चीज बताया जा रहा था, पर यहां पर उन्होंने जो है समीकरण से सारा कुछ हल कर दिया, सारा कुछ हल कर दिया और इस समीकरण की सहायता से सारा कैलकुलेशन संभव हो पाया। ठीक है, पर यहां पर इन्होंने जो है क्वांटम सिद्धांत का भी इस्तेमाल किया जो प्लांक जी ने दिया है। ठीक है, और इस सिद्धांत के अनुसार होता क्या है कि प्रकाश ऊर्जा छोटे छोटे बंडल में या फिर पैकेट के रूप में होता है। प्रकाश ऊर्जा छोटे छोटे बंडल या पैकेट के रूप में उत्सर्जित होकर तरंग के रूप में क्या होता है, चारों तरफ संचरित होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, फोटॉन कहते हैं। मतलब जो प्रकाश ऊर्जा आ रही थी, प्रकाश की मतलब प्रकाश आ रही थी, वो तरंग आ रही थी जो है सब तरफ बराबर रूप से संचित थी। जैसे कि अगर मान लो कि सूर्य से धूप निकल रही है तो सब तरफ फैल रही है ना, ठीक है, तो वो जो प्रकाश है जो छोटे छोटे बंडलों के रूप में सब तरफ फैल रही है वो क्या कहलाते हैं यहाँ पर, फोटॉन। तो ये फोटॉन यहाँ पर नया शब्द मिला, आपको समझ में आया होगा फोटॉन किसको बोलते हैं। तो यहाँ पर जो प्रकाश जैसे आ रही है, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको शुरू में एक पिक्चर दिखाई थी, पिक्चर आपको दिखाना चाहूंगी यहाँ पर, ठीक है, तो देख पा रहे हो आप लोग छोटे छोटे बंडलों के रूप में आ रही है, ये क्या कहलाते हैं, फोटॉन कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, फोटॉन। ठीक है, अब यहां पर प्रत्येक फोटॉन में क्या होती है, ऊर्जा होती है, और जो फोटॉन की ऊर्जा है वो h nu, ठीक है, मतलब ये जो न्यू आवृत्ति के बारे में हम पढ़ रहे थे वो ये ऊर्जा है एच न्यू आवृत्ति के बारे में जो हम पढ़ रहे थे वो, और यहाँ पे एच जो है वो प्लांक नियतांक है। क्या है, प्लांक नियतांक है, लिखा हुआ है। न्यू जो है यहाँ पर प्रकाश की आवृत्ति है, बिल्कुल थोड़ा सा वी के ऊपर हल्का सा ऐसा आपको बनाना है तो न्यू बन जाता है, आवृत्ति जो कहलाता है। एच जो है प्लांक का सार्वत्रिक नियतांक है। प्रकाश की तीव्रता इन्हीं फोटॉनों की संख्या पर निर्भर करती है कि मतलब तीव्रता बढ़ रही है, ये कैसे पता चलेगा, तो जितने ज्यादा जो है प्रकाश के फोटॉन आएंगे, फोटॉन जितनी संख्या में आएंगे उतने क्या होगा, उतना ही ज्यादा यहाँ पर क्या बढ़ता जाएगा, प्रकाश की जो तीव्रता है वो प्रकाश की तीव्रता यहाँ पर बढ़ती जाएगी, ठीक है। इसके बाद जब कोई फोटॉन धातु की प्लेट पर गिरती है, जब कोई फोटॉन धातु की प्लेट पर गिरती है तो वो अपनी सारी की सारी ऊर्जा, क्या थी फोटॉन की ऊर्जा, फोटॉन की ऊर्जा, ये ई क्या है, फोटॉन की ऊर्जा h new धातु के भीतर जो है उपस्थित इलेक्ट्रॉनों को दे देती है, ठीक है। और उसकी वजह से क्या हो जाता है, इलेक्ट्रॉन जो है अपनी जगह से हट करके मुक्त इलेक्ट्रॉन जो है स्थानांतरित हो जाते हैं, और उसका मतलब कि फोटॉन जो है अब अपनी ऊर्जा किसको दे दिया। अब जैसे गेम खेलते हो तो आप जैसे कि मान लो कि आपने जो है अपने फ्रेंड को टच कर दिया, फिर वो दौड़ेगा, वो किसी और को टच कर दिया वो दौड़ेगा, फिर आपका काम खत्म हो जाता है। वैसे ही यहाँ पर क्या हो रहा है, जैसे कि मान लो कि धातु की प्लेट है, यहाँ पर जो है फोटॉन आ रहा है, तो होगा क्या, फोटॉन जो है अपनी ऊर्जा इस इलेक्ट्रॉन को दे दिया, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ पर उत्सर्जित हो गया। अब ये फोटॉन का काम खत्म हो गया क्योंकि इसकी ऊर्जा ही नहीं बची, खत्म हो गया, उसका अस्तित्व समाप्त हो जाता है। इस ऊर्जा का कुछ भाग इलेक्ट्रॉन को धातु से बाहर निकालने में व्यय होता है। अब देखो यहाँ पर जो फोटॉन की ऊर्जा आई है, ये फोटॉन की ऊर्जा जो आई है, अब इसके दो हिस्से होंगे, दो हिस्से होंगे, ठीक है। हम लोगों ने वैसे प्रकाश विद्युत उत्सर्जन में पढ़ा है, पर फिर से बता रही हूं कि होगा क्या, एक का काम रहेगा कि ये इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने का काम करेगा, जिसको हम कार्यफलन कहते हैं। इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने का काम करेगा, जिसको हम क्या कहते हैं, कार्यफलन कहते हैं। और जो बची हुई ऊर्जा है वो इस इलेक्ट्रॉन को क्या करेगी, त्वरित करने के लिए, मतलब कि त्वरित करने के लिए मतलब कि गतिज ऊर्जा देने के लिए यहाँ पर काम आएगी, ठीक है। तो ये चीज हम थ्योरी में पहले पढ़ चुके थे, पर समीकरण किसी ने नहीं दिया था। यहां से हमको इसके जरिए समीकरण भी मिल जाएगा कि यहां पर जो फोटॉन की ऊर्जा है वो कार्यफलन और इस गतिज ऊर्जा का योग होता है, है ना। ये यहां से आपको समझ में आ रहा होगा। आगे समझते हैं। अतः धातु से विभिन्न ऊर्जाओं के उत्सर्जन, सॉरी, अतः धातु से विभिन्न ऊर्जाओं के इलेक्ट्रॉन निकलते हैं। जो इलेक्ट्रॉन धातु के ऊपरी पृष्ठ से उत्सर्जित होते हैं वो उनकी गतिज ऊर्जा क्या होती है, अधिकतम होती है, क्योंकि वहां पर ऊर्जा टक्करों द्वारा होती है। इसका मतलब यह है कि जो मतलब कि ऊपर की प्लेट है, ऊपर की सतह है, ठीक है, जाहिर ऑब्वियस सी बात है कि जो ऊपर की सतह है वहां पर जो है फोटॉन जो है बहुत अधिक तेजी से टकराएंगे, तो उनकी जो गतिज ऊर्जा है वो क्या हो जाएगी, अधिक हो जाएगी। और यहाँ पर जैसे कि अगर हम जैसे कि अभी हम लोगों ने पढ़ा कि यहाँ पर जो फोटॉन की ऊर्जा है ई, ये क्या है, फोटॉन की ऊर्जा, ठीक है। अब इस फोटॉन की ऊर्जा जो है दो भागों में इलेक्ट्रॉन को मिली। एक जो है वो इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं, बाहर निकालते हैं, ठीक है, बाहर निकालते हैं मतलब कि कार्यफलन के रूप में, और दूसरी जो है किसके रूप में, तो दूसरी जो है इन इलेक्ट्रॉन्स को गतिज ऊर्जा प्रदान करती है, अधिकतम गतिज ऊर्जा प्रदान करती है, तो दूसरी जो है गतिज ऊर्जा के रूप में। तो यहां से हम लोगों को क्या मिल गया, आइंस्टीन का समीकरण मिल गया, क्या, h new बराबर एच न्यू बराबर कार्यफलन प्लस यहाँ पर क्या हो जाएगी, गतिज ऊर्जा। तो माना कि गतिज ऊर्जा यहाँ पे ये है, कार्यफलन फाई है और यहाँ पर इस तरीके से एच न्यू। और वैसे हम लोगों ने गतिज ऊर्जा के बारे में भी एक रिलेशन देखा है ई वी not, ठीक है। तो यहां से हम यहाँ पर समीकरण में भी रख देंगे फाई बराबर सॉरी फाई प्लस EV not और यहाँ पर क्या हो जाएगा एच न्यू। तो ये क्या हो गया, समीकरण हो गया आइंस्टीन का समीकरण, ठीक है। क्या हो गया, आइंस्टीन का समीकरण। या फिर ये जो समीकरण एक है, यहां पर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, यहां पर ये जो समीकरण है अधिकतम गतिज ऊर्जा कितनी होगी, तो जो यहां पर फोटॉन की ऊर्जा थी, फोटॉन की ऊर्जा से अगर हम क्या करेंगे, कार्यफलन को घटा देंगे, है ना। तो सबसे पहले हम लोगों को फोटॉन की ऊर्जा जो है दो रूप में विभाजित हुई, एक कार्यफलन के रूप में और एक गतिज ऊर्जा के रूप में, ठीक है। ये हम लोगों को आइंस्टीन का समीकरण मेन जो है वो यहाँ से मिला, पर इसको हम सुव्यवस्थित कर रहे हैं तो ये एक समीकरण हो गया, है ना। और यहाँ पर इसको सुव्यवस्थित करने के बाद यहाँ पर ये जो इक्वेशन है, यहाँ पर जो है बहुत सारी वैल्यूज आप रख सकते हो, है ना, बहुत सारी वैल्यूज, जैसे कि मैंने आपको इसके बारे में बताया, EV not बराबर एच न्यू माइनस फाई, ठीक है। और या तो फिर आप ये निरोधी विभव बराबर ये क्या हो जाएगा, एच बटे ई हो जाएगा, आवृत्ति हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, फाई बटे ई हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर ये जो कार्यफलन है, ये कार्यफलन का मतलब भी मैं आप लोगों को समझाती हूँ, जो हम लोगों ने कार्यफलन के बारे में पढ़ा। तो कार्यफलन का मतलब ये है कि इलेक्ट्रॉन को धातु की प्लेट से निकलने के लिए कम से कम हम लोगों को ऊर्जा की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो यहाँ पर ऊर्जा जो हम लोगों को मिलती है, तो इस ऊर्जा के लिए हम लोगों ने आवृत्ति के बारे में पढ़ा था कि वह न्यूनतम आवृत्ति जो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालने के लिए हमको चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो हमको जो ये इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालने के लिए हम लोगों को जो ऊर्जा चाहिए वो नाम क्या है, कार्यफलन, ठीक है। अब ये कार्यफलन में हमारे पास क्या है, न्यूनतम आवृत्ति होनी चाहिए, वो न्यूनतम आवृत्ति होनी चाहिए जो कि क्या हो, इस इलेक्ट्रॉन को जो है इस प्लेट से अलग करने के लिए हमको जरूरत है, ठीक है। इसमें अगर हम जो है प्लांक नियतांक का गुणा कर देते हैं, प्लांक के सार्वत्रिक नियतांक का, तो ये क्या हो जाता है, कार्यफलन। तो यहाँ पर जो है न्यूनतम कार्यफलन, न्यूनतम कार्यफलन ये जो है दहली आवृत्ति है। दहली आवृत्ति के बारे में हम लोगों ने थ्योरी में समझा था, अभी और डिटेल हम इसकी परिभाषा भी देखेंगे, दहली आवृत्ति, ठीक है। तो यहां से अगर आप लोग क्या कर सकते हो, यहां पर फाई की जगह में आप लोग दहली आवृत्ति का भी मान रख सकते हो, एच बटे ई न्यू, और यहाँ पे दहली आवृत्ति का मान रखोगे तो क्या हो जाएगा, ये न्यू not, और यहाँ पर भी क्या हो गया, एच बटे ई, और यहाँ पर क्या हो गया, we not निरोधी विभव, ठीक है। तो इस तरीके से आपको जो है अलग अलग तरह से काफी सारे जो है इक्वेशंस मिल रहे हैं। ये सारे इक्वेशन आपके क्या कहलाते हैं, प्रकाश विद्युत समीकरण कहलाते हैं। तो अलग अलग रूप है, और भी आप देख सकते हो, लिख लिख करके प्रैक्टिस कर सकते हो, विभिन्न रूपों में आप लोगों को देखने के लिए आपको ये मिलेगा, ठीक है। इसके बाद ये जो समीकरण है, ये जो समीकरण आप लोगों को मिला है, इस समीकरण में आप लोगों ने देखा कि आपको जो समीकरण मिल रहा है h बटे ई न्यू माइनस h बटे ई we not है ना, और यहाँ पे क्या था we not. तो अगर निरोधी विभव के साथ अगर इनका रिलेशन देखोगे, ठीक है, तो हो क्या रहा है, अगर हम इनको सरल रेखा के समीकरण y equals to mx plus c से अगर हम रिलेट करें तो हो क्या रहा है, ये वाला हिस्सा जो है ये आपकी ढलान है, ठीक है, और ये वाला जो आपका नियतांक वाला हिस्सा है, यहाँ पर जो है मतलब ये जब ग्राफ बन रहा है तो ये जो प्रकाश विद्युत समीकरण है तो एक जो है निरोधी विभव और एक आवृत्ति के बीच का ग्राफ बन रहा है, ठीक है। यहाँ पर x और y के बीच का जैसे हम ग्राफ बनाते हैं वैसे ही, तो यहाँ पर ये जो h बटे e है वो हम लोगों को एक ढलान के रूप में प्राप्त होगा। इसको जैसे जैसे हम यहाँ पर नीचे बढ़ाते जाएंगे, नीचे बढ़ाते जाएंगे तो यहाँ पर ये जो आवृत्ति है ये दहली आवृत्ति है, न्यूनतम मान आवृत्ति का दहली आवृत्ति। और जैसे जैसे नीचे बढ़ाते जाएंगे तो यहाँ पर ये वाला जो मान है, ये जो मान है वो किसका है, कार्यफलन का, ठीक है। कार्यफलन का न्यूनतम मान जो रहेगा वो क्या रहेगा, फिक्स रहेगा, है ना। ये वाला हिस्सा क्या है, कार्यफलन। तो जो हम लोगों ने आइंस्टीन का समीकरण पढ़ा तो उस समीकरण के अनुसार ये हम लोगों को ग्राफ तो मिलता है, और इस ग्राफ में आवृत्ति और निरोधी विभव के बीच का जो ग्राफ हम लोगों को मिल रहा है वो कैसा मिल रहा है, एक सरल रेखा हमको मिल रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट ग्राफ है, तो इस ग्राफ को मैंने आपको समझा दिया है, आपको जरूर इसको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। तो ये हम लोगों ने जो है आइंस्टीन का जो समीकरण और उसका ग्राफ है वो भी कंप्लीट कर लिया है। दहली ऊर्जा या फिर कार्यफलन के बारे में मैं आपको ऑलरेडी समझा चुकी हूं कि जो कार्यफलन होता है, अभी अभी मैंने समझाया कि कम से कम आवृत्ति आपको इलेक्ट्रॉन को धातु की प्लेट से बाहर निकालने के लिए आपको चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो वहां से आपको ये दहली ऊर्जा या फिर कार्यफलन आपको कम से कम चाहिए, वो आपको जो है मिलता ही मिलता है। इसकी परिभाषा आप जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हो। उसी तरीके से दहली आवृत्ति की यहाँ पर बात हो रही है, तो वह न्यूनतम आवृत्ति जो इलेक्ट्रॉन्स को जो है अलग करने के लिए, धातु की प्लेट से अलग करने के लिए हमको चाहिए ही चाहिए, वो क्या कहलाती है, दहली आवृत्ति कहलाती है, ठीक है। इसके बाद दहली तरंग दैर्ध्य की बात कर रहे हैं तो देखो तरंग दैर्ध्य का मान कम होना चाहिए और आवृत्ति का मान जो है ज्यादा होना चाहिए, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर जो है हमको क्या मिल रही है, अधिकतम तरंग दैर्ध्य। यहाँ पर जैसे कि आवृत्ति न्यूनतम थी, आवृत्ति क्या थी, न्यूनतम आवृत्ति थी, है ना। वैसा ही हम लोगों को यहाँ पर क्या होना चाहिए, जो तरंग दैर्ध्य है वो अधिकतम तरंग दैर्ध्य दहली तरंग दैर्ध्य कहलाता है। बिल्कुल इसकी परिभाषा आप लोग देख सकते हो। और फोटॉन के बारे में हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, अगर चाहो तो आप जो है इसके अभिलक्षण स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसकी ऊर्जा के बारे में मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता दिया है, ठीक है।
तो ये हो गया आपका फोटोन, और इस तरीके से जो है आपका ये जो चैप्टर है वो पूरा फिनिश हो चुका है। अगर कोई भी डाउट है, One Shot के रूप में मैंने आपको ये चैप्टर दिया है, आप कमेंट के माध्यम से मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं जरूर आपके कमेंट्स का आंसर करूंगी। और I hope कि आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। बहुत ही लिमिटेड समय में आप लोगों के लिए चैप्टर One Shot के रूप में मैंने पूरा कर दिया है। एंड मिलते हैं हम हमारी अगले One Shot के साथ, तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।